Hello friends, welcome back to another video. तो आज हम करने वाले हैं मल्टीमीडिया चैप्टर, और इसके बारे में हमने थर्ड चैप्टर के अंदर भी थोड़ा सा ब्रीफली डिस्कस किया था। तो अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और इस वीडियो के अंदर हम इसे डिटेल में पढ़ने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मल्टीमीडिया क्या है? Multimedia is the combination of two और मोर मीडिया। जो मल्टीमीडिया का नाम है, मल्टी का मतलब क्या होता है? मोर देन वन। तो जो मल्टीमीडिया है वो एक से ज़्यादा, यानी कि दो या उससे ज़्यादा मीडिया जो हैं जब वो कंबाइन होते हैं उनसे मल्टीमीडिया जो टर्म है वो बनाई गई है। अब मल्टीमीडिया के फॉर्मेट्स क्या हैं या हम मल्टीमीडिया किसे बुलाते हैं? किसी भी तरह के graphics, photography, text, audio, video या एनिमेशन को जो है हम एक मीडिया समझते हैं, वो एक मीडिया है, ठीक है। और जब ये दो या इससे ज़्यादा ये कंबाइन हो जाती हैं तो मल्टीमीडिया बन जाती हैं। अब एक एक करके इनके बारे में आगे पढ़ेंगे। सो बिल्डिंग ब्लॉक्स और elements of multimedia. Multimedia is mainly concerned with computer controlled integration of text, graphics, drawings, still or moving images, that is video, animation and audio, where every type of information can be represented, stored, transmitted and processed digitally. अब जो मल्टीमीडिया है उसका जो मेन कंसर्न है वो कहाँ पे आता है? इंटीग्रेशन करना। हमारे जो मल्टीमीडिया फॉर्मेट्स अभी हमने देखे उनके इंटीग्रेशन करना, कंप्यूटर ही कंट्रोल करना उनको, ताकि उनके साथ एक इंफॉर्मेशन हम जो है रिप्रेजेंट कर सकें, स्टोर कर सकें, ट्रांसमिट कर सकें या फिर डिजिटली जो है उसे प्रोसेस कर सकें। A multimedia application consists of any or all of the following components. अब जो कोई भी एक मल्टीमीडिया एप्लीकेशन होती है उसके अंदर या तो ये जो नीचे दिए गए सारे फॉर्मेट्स या कंपोनेंट्स हैं वो सारे यूज होते हैं, या फिर इनमें से कुछ कंपोनेंट्स को वो यूज करता है। चलिए अब ये कंपोनेंट्स देखेंगे। तो सबसे पहला कंपोनेंट है text. Text plays an important role in almost all media applications. जो टेक्स्ट है वो किसी भी तरीके का मल्टीमीडिया का एप्लीकेशन है उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है रोल प्ले करता है। The design and content of multimedia text are so different from other type of text such as newspaper text, magazine text and book text. अब जो मल्टीमीडिया का टेक्स्ट है वो थोड़ा डिफरेंट होता है, वो वो वाला टेक्स्ट की बात नहीं कर रहे जो हम न्यूज़पेपर्स और बुक्स के अंदर देखते हैं। जो मल्टीमीडिया का टेक्स्ट है उसका जो डिज़ाइन है वो काफ़ी डिफरेंट होता है, काफ़ी कैची और अट्रैक्टिव होता है, और वहीं पे जो उसका कंटेंट है, जो राइटिंग्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा कैची होती हैं। जैसे कि हम जब कोई पिक्चर अपलोड करते हैं तो हम लोग कैप्शंस डालते हैं, राइट? तो जो हमारी कैप्शन होती है वो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव और कैची होती है, जिससे कि जो देखने वाला व्यूअर है उसकी जो है निगाह उसके ऊपर जाए। या आप कोई भी एडवर्टाइजमेंट देखते हैं तो उसके अंदर जो पीछे ऑडियो सॉन्ग बना होता है वो काफ़ी ज़्यादा कैची होता है कि वो एक यूज़र के दिमाग के अंदर बैठ जाता है, जो उसकी साउंड होती है, जो उसकी जो ट्यून होती है, ताकि आप वो बार बार गाते रहते हैं। अब जब भी अगर आप कोई टीवी पे ऐड देखेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि वो ऐड ऑलरेडी आपके दिमाग में है और आपको वो ट्यून याद है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा कैची है। इसी तरीके से जो टेक्स्ट है वो भी इसी तरीके से लिखा जाता है। Sound and audio, it is one of the most important elements of any exciting and successful multimedia presentation. किसी भी प्रेजेंटेशन की जो साउंड है वो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है, बिकॉज अगर किसी भी मल्टीमीडिया एप्लीकेशन की या प्रेजेंटेशन की साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो वो अच्छी नहीं लगेगी। आप कोई मूवी की एग्जांपल ले लीजिए, कोई मूवी है वो पूरी एच डी है, फोर के में चल रही है, पर उसकी जो साउंड क्वालिटी है वो बिल्कुल ही ख़राब है। चाहे उसकी वीडियो क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बट अगर उसकी साउंड पुअर है तो उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। It comprises the spoken word, voice, music and even noise. अब जो साउंड या ऑडियो है उससे क्या मतलब है, उससे कोई भी आवाज़, चाहे वो किसी की बोलने की हो, किसी तरीके का कोई म्यूजिक हो, कोई भी वॉइस हो, बैकग्राउंड वॉइस हो, उस प्रेजेंटेशन के अंदर अगर वॉइस क्लियर नहीं है, ऑडियो क्लियर नहीं है, तो वो अच्छी नहीं लगेगी। चलिए आगे देखते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग जो है बात करेंगे वीडियो की। Video is the most important and powerful tool of multimedia. जो एक वीडियो है, ठीक है, जिसके अंदर हम देख भी सकते हैं, पिक्चर्स देख सकते हैं, वो एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल टूल है, क्योंकि जब भी हम कोई चीज़ रीड करते हैं या उसकी जगह हम कोई वीडियो देखते हैं तो जो हमने देखा होता है वो ज़्यादा हमारी जो ब्रेन है उसको मेमोराइज करती है, ब्रेन के अंदर ज़्यादा रिटेन होता है। It brings computers closer to the real world. अब हम लोग जब भी कोई मूवी देखते हैं या आजकल इतनी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में मूवीज़ आने लगी हैं कि हमें ऐसे लगता है कि हम एक्चुअली उस चीज़ को रियल आँखों के साथ देख रहे हैं। Video makes use of all the elements of multimedia, bringing your products and services alive but at high cost. अब जो वीडियो है वो आपका टेक्स्ट हुआ, साउंड हो गया, पिक्चर, ग्राफिक्स, इन सभी मल्टीमीडिया के जो ब्लॉक्स हैं उनको इस्तेमाल करती है, सारी चीज़ों को एक साथ लेके आती है। और बाकी मीडिया के कंपैरिजन में जो वीडियो है उसकी जो कॉस्ट है वो ज़्यादा होती है। अगर आपको कोई पॉडकास्ट बनाना है जिसके अंदर सिर्फ आप आवाज़ सुनते हैं तो वो फिर भी एक चीपर रेट पे बनेगा कंपेयर टू अगर आपको एक वीडियो क्रिएट करनी है। वहीं पे अगर आप टेक्स्ट के साथ कंपेयर करें वहाँ पे भी सेम कंपैरिजन रहेगा। जो वीडियो है उसके अंदर हर एलिमेंट यूज होता है तो वो एक हायर कॉस्ट है, पर वो वहीं पे बहुत अच्छा जो है मल्टीमीडिया का एलिमेंट है, काफ़ी पावरफुल टूल है मल्टीमीडिया का।
With video elements in your project, you can effectively present your messages and reinforce your story, and viewers tend to retain more of what they see. अब जब आप एक वीडियो एलिमेंट का यूज़ करते हैं आपके प्रोजेक्ट के अंदर, तो आप जो मैसेज कन्वे करना चाहते हैं वो बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाता है। आप बहुत अच्छे से जो आपकी स्टोरी है वो ऑडियंस तक पहुंचा सकते हैं। आपका क्या व्यू पॉइंट है, क्या आप सोच रहे हैं और आप क्या कन्वे करना चाहते हैं व्यूअर्स को, वो बहुत अच्छे से आप कन्वे कर सकते हैं एक वीडियो की मदद से। और जो लोग देखते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, लोग उसे ज़्यादा जो है Memory में अपनी रिटेन कर पाते हैं। Well executed video clips can make a dramatic difference in a multimedia project. अगर जो आपकी वीडियो क्लिपिंग है वो बहुत अच्छे से वेल एग्जीक्यूटेड है, आपने अच्छे से उसको प्लान किया है, उसमें ऑडियो क्वालिटी अच्छी है, उसका टेक्स्ट अच्छा है, उसके ग्राफिक्स अच्छे हैं, अगर एक वेल एग्जीक्यूटेड वीडियो है तो वो आपके प्रोजेक्ट के अंदर बहुत हद तक जो है डिफरेंस ला सकती है। वो आपके नॉट सो गुड प्रोजेक्ट को भी बहुत अच्छा प्रोजेक्ट बना सकती है। चलिए आगे देखते हैं। Next is images and graphics. Images, whether represented analog or digital, plays a vital role in multimedia. अब जो आपकी इमेजेस हैं, चाहे वो एनालॉग हों या यानी कि कोई पेपर पे हों या फिर डिजिटल हों, यानी कि किसी डिवाइस के ऊपर, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के ऊपर हों, वो दोनों ही फॉर्मेट्स में काफ़ी इंपॉर्टेंट जो रोल है वो प्ले करती हैं। It is expressed in the form of still picture, painting or a photograph taken through a digital camera. अब वो जो इमेज है वो कोई भी पिक्चर हो सकती है, पेंटिंग हो सकती है, फोटोग्राफ हो सकती है जो किसी कैमरे के साथ थ्रू खींची गई हो। To make a multimedia presentation look graceful and complete, it is necessary to spend sufficient amount of time to design the graphics and the layouts. अब किसी भी मल्टीमीडिया प्रेजेंटेशन को अच्छा दिखाने के लिए, पूरा दिखाने के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उसके ऊपर बहुत अच्छे से आप टाइम स्पेंड करें, उसको डिज़ाइन करने में, उसके ग्राफिक्स और लेआउट्स को बनाने में, कि आपकी जो प्रेजेंटेशन है उसके अंदर अच्छे से ग्राफिक्स और इमेजेस हों जिससे कि वो और उभर के बाहर आए। Next is animation. Animation plays a huge role in entertainment and education industry. जो एनिमेशन है वो एंटरटेनमेंट और एजुकेशन इंडस्ट्री में काफ़ी इम्पोर्टेंट जो है रोल प्ले करती है। It simply adds visual impact to the multimedia project. वो सिंपली क्या करती है, आपका जो भी मल्टीमीडिया प्रोजेक्ट होता है उसके अंदर विजुअल इम्पैक्ट डालती है। विजुअल क्या है, जो आप एक स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। तो आपकी जो भी आपका प्रेजेंटेशन है या आपका जो भी प्रोजेक्ट है वो उसकी जो वीडियो क्वालिटी है या जो उसका विजुअल एक्सपीरियंस है उसे और ज़्यादा बेहतरीन कर देती है। In computer animation, an animator's job is to take a static image or object and literally bring it to life by giving it movement and personality. अब जो एक एनिमेटर होता है वो वो पर्सन होता है जो एनिमेशंस को बनाता है।
अब हम क्या बोल रहे हैं कि जो एनिमेटर है उसकी क्या जॉब है कि वो कोई एक फोटोग्राफ लेगा जिसके अंदर एक स्टैटिक इमेज है, राइट, जो कि इमेज हिल नहीं रही है। सपोज कीजिए कि आपने किसी कार की जो है पिक्चर क्लिक कर ली, अब जब वो पिक्चर है उसके अंदर कार मूव नहीं कर रही, इट्स अ स्टैटिक इमेज। अब जो वो एनिमेटर है वो क्या करेगा, वो उस एनिमेशन को, उस कार को लेगा और इस तरीके से उसको डिजाइन करेगा कि आपको लगेगा कि जो वो कार है वो एक्चुअल में मूव कर रही है। This is the job of an animator कि वो एक स्टैटिक इमेज को, ऑब्जेक्ट को लिटरली ऐसे दिखाए कि वो लिटरली लाइफ में एक्चुअल हो रहा है। वो उसको कोई मूवमेंट देगा, किसी एक डायरेक्शन में उस कार को मूव कराएगा, उसको कुछ पर्सनालिटी देगा कि लाइक कार है उसके अंदर कोई पर्सन बैठा है जो ड्राइव कर रहा है और वो रोड पे क्रॉस कर रहा है, तो जो उसके आसपास के पेड़ पौधे हैं वो मूव कर रहे हैं। तो ये सारी जो पर्सनालिटी है और जो ये मूवमेंट है वो एनिमेटर उस एनिमेशन को देगा। ठीक है, चलिए। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा टॉपिक है रिक्वायरमेंट्स ऑफ मल्टीमीडिया। इसका क्या मतलब है कि जो हमारा मल्टीमीडिया है उसे एक सिस्टम के अंदर रन करने के लिए, प्रोसेस करने के लिए हमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, जो हमारा जो Hardware है कंप्यूटर का, एटलीस्ट उन रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करना चाहिए ताकि हम जो मल्टीमीडिया है उसे अच्छे से हमारे कंप्यूटर के ऊपर जो है चला सके या प्रोसेस कर सके। तो सबसे पहले जो है आपके पास सेलेरॉन और बेटर माइक्रो प्रोसेसर। जो आपका माइक्रो प्रोसेसर है वो कम से कम सेलेरॉन का होना चाहिए, मॉडल जो है इंटेल का माइक्रो प्रोसेसर है ये, एटलीस्ट वो होना चाहिए या उससे बेटर माइक्रो प्रोसेसर होना चाहिए। Second, the computer's RAM should be two G B और अबव। जो हमारे कंप्यूटर की रैम है वो एटलीस्ट टू जी बी की होनी चाहिए या फिर उससे ज़्यादा होनी चाहिए। Its performance will be very slow. अगर वो उससे कम होगी तो उसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाएगी और वो काम नहीं करेगी। Computer having four G B और more RAM provides excellent performance of multimedia. जो कंप्यूटर्स के अंदर फोर जी बी रैम होती है या उससे हायर रैम होती है जी बीज के अंदर, वो वाले जो हमारे सिस्टम्स हैं वो मल्टीमीडिया के अंदर काफ़ी अच्छा जो है एक्सीलेंट परफॉर्मेंस हमें देते हैं। The storage capacity of hard disk of the computer should be of one twenty G B और मोर। जो हमारे कंप्यूटर की हार्ड डिस्क है, जो स्टोरेज है, उसकी जो कैपेसिटी है वो वन ट्वेंटी जी बीज होनी चाहिए या उससे ज़्यादा होनी चाहिए। Because multimedia files occupy more space due to sound features and picture files. क्यों इतनी ज़्यादा हमें जी बीज की ज़रूरत है या हम इससे ज़्यादा कैपेसिटी क्यों डिमांड कर रहे हैं? क्योंकि जो हमारी मल्टीमीडिया फाइल्स होती हैं, क्योंकि उनके उसके अंदर बहुत सारे साउंड फीचर्स होते हैं, पिक्चर फाइल्स होती हैं, तो इस वजह से वो स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो ज़्यादा चाहिए उनको, वो ज़्यादा स्टोरेज लेती हैं। ठीक है।
S V G A colour monitor with S V G A adapter should have been attached to the computer. जो हमारा एस वी जी ए जो हमारा अडाप्टर है वो हमारे कंप्यूटर के साथ अटैच होना चाहिए और हमारा कलर्ड मॉनिटर होना चाहिए ताकि आप जो मल्टीमीडिया ग्राफिक्स हैं उन्हें अच्छे से जो है देख सकें, ठीक है, ताकि उसमें आपको प्रॉपर कलर्स और इफेक्ट्स जो है वो आ सकें। Sound card should be attach in the CPU. आपके सीपीयू के अंदर sound card जो है वो अच्छे से अटैच होना चाहिए ताकि आप जो साउंड्स हैं उनका मज़ा उठा सकें, साउंड आप सुन सकें। ये जितने भी hardwares मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं, रैम है, हार्ड डिस्क है, एस वी जी ए मॉनिटर्स हैं, साउंड कार्ड्स हैं, ये सारे जो hardwares हैं वो हमने पुराने थर्ड चैप्टर के अंदर जो है मोस्टली कवर किए हैं और Memory चैप्टर के अंदर हमने रैम भी बहुत अच्छे से कवर की है। तो अगर आपको इनमें से किसी भी Hardware के बारे में कुछ भी जानना है तो आप वो वाली वीडियोस को देख सकते हैं, मैं उनके लिंक्स नीचे डाल दूंगी आपको डिस्क्रिप्शन में। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट इसी टॉपिक के अंदर हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, the computer should have multimedia speakers integrated with amplifying system. जो आपका कंप्यूटर है उसके साथ अच्छे से स्पीकर्स अटैच होने चाहिए जिनके अंदर एम्पलीफाइंग सिस्टम हो। एम्पलीफाइंग सिस्टम का क्या मतलब है कि जो speaker है उसके अंदर जो लाउडनेस है कि आप उसको कितना एम्पलीफाई कर सकते हैं, साउंड को कितना लाउड तक बजा सकते हैं, वो अच्छा सिस्टम उसके अंदर लगा हुआ हो। Second point, it should have software to support audio and video system. अब जो आपका कंप्यूटर है, आपका जो भी डिवाइस है, उसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है वो होना चाहिए जो कि audio as well as video system को जो है अच्छे से सपोर्ट करेगा। अगर आपको कोई मूवी देखनी है आपके लैपटॉप के अंदर तो आपके पास जो है एक प्रॉपर वीडियो प्लेयर सॉफ्टवेयर होना चाहिए जो वीडियो प्लस ऑडियो दोनों को अच्छे से सपोर्ट करता हो, ठीक है। There should be inbuilt microphone in your computer. अब जो आपका कंप्यूटर है उसके अंदर इनबिल्ट माइक्रोफोन होना चाहिए। इसका क्या मतलब है, माइक्रोफोन क्या है, वो एक माइक है जिसके अंदर आप कुछ बोल सकते हैं और आपकी आवाज़ जो है कंप्यूटर तक जाती है। तो उसकी जो वो जो फीचर है, ठीक है, वो आपके कंप्यूटर में पहले से ही मौजूद होना चाहिए। जैसे कि अभी मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ तो मैं जो भी बोल रही हूँ मैं माइक्रोफोन के अंदर बोल रही हूँ और मेरी जो आवाज़ है वो कंप्यूटर तक जा रही है, ठीक है। Next fourth point, the computer should have digital camera और web cam. अगर हमने वहाँ पे पीछे बात की थी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की, तो जब हम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की बात कर रहे हैं या web cam की बात कर रहे हैं तो उसके अंदर क्या है कि जो आपका कैमरा है वो बहुत ही मेजर रोल प्ले करता है। तो आपके कंप्यूटर के अंदर एक digital camera ऑलरेडी फिट होना चाहिए या फिर आप एक web cam एक्सटर्नली अटैच कर सकते हैं आपके कंप्यूटर के साथ, ठीक है, मल्टीमीडिया में आपको और बेटर एक्सपीरियंस देने के लिए।
Fifth point, CD drive, CD writer और यूएसबी। आपका जो कंप्यूटर है उसके अंदर या तो सीडी ड्राइव हो या सीडी राइटर हो या फिर एक यूएसबी पोर्ट हो जिसके साथ आप पेन ड्राइव या कोई और जो हमारा इक्विपमेंट है वो अटैच कर पाएँ। Multimedia programs are generally available on CD ROM और यूएसबी। यूजली जितने भी मल्टीमीडिया प्रोग्राम्स होते हैं वो सीडी रोम या फिर हमारी यूएसबी के ऊपर जो है अवेलेबल रहते हैं। To install these programs, it is necessary that your computer must have a CD-ROM drive or USB. अब ये जो प्रोग्राम्स हैं क्योंकि ये CD-ROM या USB के थ्रू हमें अवेलेबल रहते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे कंप्यूटर के अंदर इनमें से एटलीस्ट एक चीज़ तो हो। If your computer is also having CD writing facility, you have an added advantage. अगर जो आपका सिस्टम है वो CD writing, जो कि हमने CD बर्निंग पहले वाली वीडियोस में पढ़ा है, अगर वो आपको वो वाली फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है तो आपके लिए एक बहुत बड़ी एडवांटेज है वो। आप बहुत मल्टीपल चीज़ें कर सकते हैं आपके अपने सिस्टम के साथ। You can store your programs files on C D ROM और यूएसबी ड्राइव। आप अपने कोई भी प्रोग्राम्स हैं वो सीडी के ऊपर या फिर एक पेन ड्राइव के अंदर जो है स्टोर कर सकते हैं। Now DVDs and USBs are extensively used as they have numerous storage capacity. आजकल डीवीडीज और यूएसबीज बहुत ज़्यादा जो है यूज़ होती हैं क्योंकि उनकी जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो ज़्यादा होती है। ठीक है, चलिए आगे देखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है वो है कैटेगरीज ऑफ मल्टीमीडिया। अब हमने मल्टीमीडिया के बारे में पढ़ा कि क्या क्या होता है, क्या उसके फॉर्मेट्स हैं। अब हम उसके कुछ कैटेगरीज को डिस्कस करेंगे। तो जो मल्टीमीडिया है उसकी ब्रॉडली तीन कैटेगरीज होती हैं, ठीक है। One is entertainment material, one is reading material and third is creative material. हम इन तीनों के बारे में आगे डिटेल में वन बाय वन पढ़ेंगे, बट उससे पहले कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। जैसे कि एंटरटेनमेंट मटेरियल है, उसके अंदर हम एंटरटेनमेंट में क्या ले सकते हैं, गेम्स आ जाएंगी, animation, films, songs, pictures, listening radio on internet. ठीक है, ये सब हमारे एंटरटेनमेंट रिक्रिएशनल की चीज़ें हैं। रीडिंग मटेरियल, हम क्या क्या पढ़ते हैं, articles, books, documents, encyclopedia etcetera, ये हमारे रीडिंग मटेरियल्स में आ जाएंगे। क्रिएटिव मटेरियल, अब क्रिएटिविटी में क्या आता है, readymade softwares to upload songs. आप ऑलरेडी आपके लिए जो सॉफ्टवेयर्स हैं वो बन के आते हैं जिनसे आप डायरेक्टली जो है सॉन्ग्स अपलोड कर सकते हैं, वीडियोस अपलोड कर सकते हैं, पब्लिश राइटअप्स, अपने राइटअप्स को पब्लिश कर सकते हैं या एटसेट्रा। ठीक है, ऐसे कोई भी सॉफ्टवेयर्स या वेब प्लेटफॉर्म्स जो आपको आते हैं वो सारे आपके क्रिएटिव मटेरियल के अंदर फॉल करते हैं। चलिए चलिए इन्हें एक एक करके पढ़ेंगे अभी। सो फर्स्ट कैटेगरी हमारे पास है entertainment material.
This category consist of those things which are considered source of entertainment. इनके अंदर कौन सी चीज़ें आती हैं जिन्हें हम सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट भी बुला सकते हैं, जिनसे हम किसी ना किसी टाइप का एंटरटेनमेंट लेते हैं या हमारा एंटरटेनमेंट होता है। With the help of multimedia we can play video games, watch animation films, listen songs. ठीक है, अब मल्टीमीडिया की हेल्प से हम क्या-क्या कर सकते हैं इस कैटेगरी के अंदर? हम लोग गेम्स जो हैं, वीडियो गेम्स जो है वो देख सकते हैं, खेल सकते हैं, मूवीज़ देख सकते हैं, गाने सुन सकते हैं और कुछ भी इस तरीके की जो हमने रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ की एग्जांपल्स देखी उनमें से कुछ कर सकते हैं। ठीक है, जो कि सीडी या इंटरनेट के ऊपर आपको अवेलेबल होती है। पिक्चर्स देख सकते हैं, इमेजेस देख सकते हैं। Now many radio stations are available on the internet. We can listen such radio stations with the help of a multimedia. बहुत सारे जो रेडियो स्टेशंस हैं वो नेट के ऊपर अवेलेबल हैं। बहुत सारे पॉडकास्ट हैं जो आपको YouTube पे या पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म्स पे मिल जाएँगे। तो उन सबको जो है आप लोग अब क्या है वो आपके कंप्यूटर के थ्रू, इंटरनेट के थ्रू जो है आप उनको देख सकते हैं, उन्हें सुन सकते हैं और आप उन सबको यूज़ कर सकते हैं। वो सारा मल्टीमीडिया जो है आप कंज्यूम कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखें। Next is reading material. This category includes articles, books, documents, encyclopedia and other reading materials which are stored on CD, DVD and other storage devices. अब रीडिंग मटेरियल के अंदर कौन सी चीज़ें आती हैं? वो सारी चीज़ें जो हम पढ़ना पसंद करते हैं, जैसे कि कोई आर्टिकल्स हैं, बुक्स हैं, डॉक्यूमेंट्स हैं, एनसाइक्लोपीडिया है, कोई भी ऐसा जो हमारे पास डॉक्यूमेंट्स हैं या सामान है, मटेरियल है जो रीडिंग मटेरियल में आता है, चाहे वो आपकी सीडी पे है, डीवीडी पे है या आपके पेन ड्राइव में या किसी भी स्टोरेज डिवाइस पे है, वो सब जो है वो रीडिंग मटेरियल की कैटेगरी जो है मल्टीमीडिया की उसके अंदर फॉल करता है। With the help of multimedia we can read, edit and print them. अब मल्टीमीडिया की हेल्प से हम इनमें से किसी भी जो मटेरियल है, कोई भी मटेरियल है, उसे पढ़ सकते हैं, उसे एडिट कर सकते हैं और उसे प्रिंट भी कर सकते हैं। Now dictionaries, encyclopedia, books etcetera are available on CD and DVD in the market. आजकल जो हमारी डिक्शनरीज हैं, इंसाइक्लोपीडियाज हैं, बुक्स हैं, वो सीडीज़ और डीवीडीज़ के ऊपर हम जो है आते हैं उनके अंदर और मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल है। और अब तो नेट होने की वजह से आपको डीवीडीज़ और सीडीज़ की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, आप नेट से भी ये चीज़ें जो हैं आराम से आपको मिल जाती हैं। If we have the facility of multimedia, we can have access to the latest information on any topic on the internet. अगर आपके पास मल्टीमीडिया की जो है फैसिलिटी आपके पास है, आपका जो सिस्टम है, कंप्यूटर है, वो आपको अब इंटरनेट यूज़ करने की फैसिलिटी देता है, तो आज आप दुनिया के किसी भी टॉपिक के बारे में बहुत जल्दी और बहुत आसानी से इंटरनेट के ऊपर सर्च करके इंफॉर्मेशन पा सकते हैं।
We can download such information on our computer or any storage device quickly and at a very reasonable cost. अब वो जो इन्फॉर्मेशन है वो आप अपने किसी भी डिवाइस के अंदर जो है उसे डाउनलोड करके रख सकते हैं और जो भी मटेरियल जो है आप बाय करते हैं, जैसे कि आपने सपोज कीजिए कि कोई किंडल की जो बुक है वो बाय की, ठीक है, वो कुछ अमाउंट की थी, तो आपने जब उसको बाय करके आपने अपने पास डाउनलोड करके रख लिया, तो जो आपने डाउनलोड किया वो बहुत ही रीजनेबल कॉस्ट थी, जितनी भी उस बुक की प्राइस थी उतनी आपने पे की। उसको अलग से सिर्फ नेट के थ्रू एक्सेस करने के लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा मनी नहीं देना पड़ा, सिर्फ जो आपके इंटरनेट कनेक्शन की कॉस्ट है वही आपको देनी पड़ती है। जो इन्फॉर्मेशन आप एक्सेस करते हैं नेट के ऊपर तो वो बहुत ही रीजनेबल होती है। चलिए आगे देखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो कैटेगरी है, थर्ड कैटेगरी, वो है creative material category. This category comprises of such creative things which can be undertaken with the help of multimedia. इसके अंदर वो सारी चीज़ें फॉल करती हैं जो कि मल्टीमीडिया की हेल्प से कुछ क्रिएटिव चीज़ें करने में, कुछ क्रिएटिव करने में हमारी हम यूज़ करते हैं, ठीक है। We can record music and films on hard disk और एनी अदर स्टोरेज डिवाइस। हम मूवीज, फिल्म्स या म्यूजिक जो है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं, हमारी स्टोरेज डिवाइसेस के ऊपर उनको रख सकते हैं। अब जैसे कि अब ये वाला लेक्चर लगा लीजिए, मैं जो ये लेक्चर है वो मल्टीमीडिया की मदद से रिकॉर्ड कर रही हूँ अपने सिस्टम के ऊपर और ये मेरी हार्ड डिस्क के अंदर रहेगा, ठीक है। थर्ड पॉइंट है, if our computer is connected with internet then we can watch and download audio and video files of different storage devices. अब जो अगर आपके पास इंटरनेट की कनेक्टिविटी है तो आप नेट के ऊपर किसी भी तरीके की वीडियोस और ऑडियोस देख सकते हैं। जैसे कि आप इस टाइम पे ये लेक्चर जो है YouTube के ऊपर देख रहे हैं इंटरनेट कनेक्शन का यूज़ करके, और आप इसे डाउनलोड करके अपने किसी भी स्टोरेज डिवाइस के अंदर भी रख सकते हैं। Now we have number of radio stations on internet which we can tune in and enjoy programs of our choice aired on such radio stations. ये हमने जैसे पहले भी मैंने आपको बताया कि इंटरनेट के ऊपर जो है बहुत सारे रेडियो स्टेशंस और पॉडकास्ट हैं जो आप ट्यून इन कर सकते हैं और उनको इंजॉय कर सकते हैं। Now number of readymade software and programs are available with the help of which we can build our own website ourselves easily. अब हमारे इतने सारे सॉफ्टवेयर्स और प्रोग्राम्स अवेलेबल हैं जिनकी मदद से हम अपनी खुद की एक वेबसाइट जो है बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। अगर मैं कुछ प्लेटफॉर्म्स का एग्जांपल दूँ तो विक्स डॉट कॉम है, शॉपिफाई डॉट कॉम है, वर्डप्रेस है, ये सारे जो प्लेटफॉर्म्स हैं ये हमें हेल्प करते हैं खुद की वेबसाइट बनाने में, जो कि बहुत ही आसान प्रोसेस रहता है। मैंने ये तीनों यूज़ किए हैं and three of them are really good. काफ़ी ईजी प्रोसेस रहता है, आप अपना खुद का एक वेबसाइट बहुत जल्दी से बना सकते हैं।
We can publish our write-ups, upload songs and videos on different websites. अब राइटअप्स की बात करें तो आपने मेरी वेबसाइट जो है वो अगर कभी भी देखी है या अगर नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे विजिट करिएगा, वहाँ पे मैं सारे लेक्चर्स के नोट्स अपलोड करती हूँ। तो मैं वहाँ पे सारे जो राइटअप्स हैं, जितने भी मेरे ब्लॉग्स हैं वो अपलोड करती हूँ, ठीक है। राइटअप्स अपलोड कर सकते हैं, सॉन्ग्स एंड वीडियोस। अब मैं YouTube के ऊपर ये सारे लेक्चर्स जो हैं वीडियो फॉर्मेट के अंदर अपलोड करती हूँ। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये क्रिएटिव मटेरियल के अंदर आएँगी, जो कि हम मल्टीमीडिया की हेल्प से, इंटरनेट की हेल्प से जो है इनको कर सकते हैं। चलिए आगे देखेंगे। सो फ्रेंड्स, हमने अभी देखा कि हमारे क्या-क्या बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं हमारे मल्टीमीडिया के लिए। अभी नेक्स्ट टॉपिक हमारा है application slash utility slash benefits of multimedia. अब जो मल्टीमीडिया है उसके हमें क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और उसके क्या एप्लीकेशंस हैं, किस किस स्ट्रीम के अंदर उसके एप्लीकेशंस हैं, उस पर थोड़े से हम लोग नजर डालेंगे। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे education. Multimedia can help impart education to masses effectively and efficiently at a very reasonable cost. अब जो मल्टीमीडिया है वो हमारी एजुकेशन प्रोवाइड करने में बहुत सारे लोगों को, मासेस को बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव सोल्यूशन जो है हो सकता है। आज ऐसे बहुत सारे परिवार हैं जिन जो एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, राइट, या जो विलेजेस में रहते हैं जिनके पास अच्छी क्वालिटी एजुकेशन जो है अवेलेबल नहीं है, उनके लिए अगर हम लोग बात करें कोई वीडियो के अंदर लेक्चर्स बनाए जा सकते हैं जो कि एक बड़ी स्क्रीन के ऊपर पूरे विलेज के बच्चों को एक ही टाइम पे दिखाए जा सकते हैं, रात के टाइम या किसी भी वीकेंड के टाइम पे, जिससे क्या होगा वो सारी जो एजुकेशन है उन्हें मिल जाएगी एक साथ। तो मासेस के लिए जो है मल्टीमीडिया एक बहुत ही इफेक्टिव सोल्यूशन है रीजनेबल कॉस्ट के अंदर एजुकेशन देने का। Multimedia is used to provide produce computer based training courses popularly called CBTs. Multimedia का बहुत ज़्यादा जो है इस्तेमाल होता है कंप्यूटर बेस्ड ट्रेनिंग कोर्सेज बनाने के लिए, जिसे हम सीबीटीज शॉर्ट फॉर्म में बुलाते हैं। A CBT allows the users go through a series of presentations, text about a particular topic and associated illustrations in various information formats. अब जो सीबीटी है वो क्या है, उसके अंदर बहुत सारी प्रेजेंटेशंस होती हैं, टेक्स्ट होगा, पिक्चर्स होंगी, किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में बहुत सारी जो उसके अंदर है इंफॉर्मेशन होगी अलग-अलग मीडिया के थ्रू, या तो कोई ऑडियोज होंगी, audio clippings, video clippings, text, ठीक है, जिससे क्या होगा कि आप एक जो यूजर है वो उन सभी क्लिपिंग्स के थ्रू जो है जा सकता है, सीरीज ऑफ प्रेजेंटेशंस को देख सकता है और वो जो टॉपिक है उसे समझ सकता है। तो जो मल्टीमीडिया है वो सबसे ज़्यादा जो है इफेक्टिव है। अभी आप ये लोग जो वीडियोस देख रहे हैं YouTube के अंदर, जो प्रेजेंटेशंस मैं आपको दिखा रही हूँ, ये भी कहीं ना कहीं जो है ये उसी सीबीटी का पार्ट है और ये सब जो है आपको मदद कर रहा है समझने में। ये सब कुछ कैसे पॉसिबल हुआ है, मल्टीमीडिया के हेल्प से जो है ये पॉसिबल है।
Edutainment is an informal term used to describe combination of education with entertainment, especially multimedia entertainment. Education जो है उसको जब हम लोग एंटरटेनमेंट के साथ कंबाइन कर देते हैं तो एक नया टर्म बनता है एडुटेनमेंट, जिसका क्या मतलब है, multimedia entertainment combined with education. अब इसमें क्या है कि आपको कोई एक एनिमेशन की वीडियो दिखाई जाती है जिसके अंदर कोई दो बच्चे हैं जो आपस में बात कर रहे हैं, एनिमेशन है, और वो एक टॉपिक आपको पढ़ा भी रहे हैं, आपको कोई किसी प्रकार की जानकारी दे रहे हैं। तो उसमें क्या हो रहा है, आपकी एजुकेशन भी हो रही है, साथ ही साथ आपका एंटरटेनमेंट भी हो रहा है, क्योंकि आपको वो देखने में अच्छे लग रही है वीडियो। तो वो किसका पार्ट बन जाती है, वो एंटरटेनमेंट का पार्ट बन जाती है। A teacher can teach very effectively and efficiently to his students with the help of LCD projector and PowerPoint program. एक टीचर बहुत ही अच्छे से अपने स्टूडेंट्स को टीच कर सकती है अगर उसके पास एक पावर पॉइंट प्रोग्राम हो, जो कि मैं अभी यूज़ कर सक रही हूँ, और एक एलसीडी प्रोजेक्टर हो। ठीक है, यहाँ पे तो हम लोग एक वन ऑन वन पढ़ रहे हैं एक वीडियो के थ्रू, तो इसलिए हमें प्रोजेक्टर की ज़रूरत नहीं है। पर यहीं पे अगर मैं एक क्लासरूम में पढ़ाऊँ तो मैं एक एलसीडी प्रोजेक्टर की हेल्प से जो ये प्रेजेंटेशन है वो अपनी स्क्रीन के ऊपर प्रोजेक्ट कर सकती हूँ और बहुत सारे बच्चों को एक साथ पढ़ा सकती हूँ। Correct. When multimedia is used in teaching learning process, it becomes very interesting and enjoyable. जब हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर मल्टीमीडिया की मदद से पढ़ाने की कोशिश करते हैं तो वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और इंजॉयबल बन जाता है, वो बोरिंग नहीं रहता है। क्योंकि बहुत से बच्चों को आपने देखा होगा क्लास में सो जाते हैं क्योंकि उन्हें टेक्स्ट बुक से पढ़ना पसंद नहीं होता है और उनको वो बोरिंग लगता है। पर वहीं पे जब उसके अंदर एक मल्टीमीडिया का इफेक्ट आ जाता है तो वो इंटरेस्टिंग और इंजॉयबल बन जाता है। The students as well as teacher do not get bored for hours together when LCD projector, films, images, music, etc. is used in teaching and learning. तो जब हम किसी भी प्रकार का मल्टीमीडिया जो है यूज़ करते हैं तो वो चीज़ें इंटरेस्टिंग बन जाती है और बोरिंग नहीं लगती। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखें। नेक्स्ट इज एंटरटेनमेंट। तो एंटरटेनमेंट के अंदर हम लोग बात करें फर्स्ट पॉइंट की, multimedia is used to develop special effects in movies and animations. जो मल्टीमीडिया है उसकी हेल्प से हमारी जितनी मूवीज हैं या एनिमेशंस हैं उनके अंदर स्पेशल इफेक्ट्स डाल दिए जाते हैं। जैसे कि अगर आपने कभी देखा तो कोई हॉरर मूवी हो या कुछ भी हो तो हम लोगों ने देखा है कि जो हमारा डोर होता है वो एक क्रीकिंग साउंड करता है, ठीक है, और जो रात को जो साउंड ऑफ एयर है वो बहुत डिफरेंटली साउंड करती है। तो ये जितने भी साउंड इफेक्ट्स हैं या जितने भी स्पेशल इफेक्ट्स दिए जाते हैं, ग्राफिक्स दिए जाते हैं, वो सारे जो है मल्टीमीडिया की हेल्प से दिए जाते हैं। Several developers have used graphics, sound, animation to create a variety of games. बहुत सारे डेवलपर्स ने जो है मल्टीमीडिया की मदद से बहुत सारी गेम्स बनाई हैं। अब जैसे कि कैंडी क्रश की ही एग्जाम्पल ले लीजिए तो उसके अंदर जो आप ग्राफिक्स और ये सब देख रहे हैं वो सब जो है मल्टीमीडिया की वजह से ही पॉसिबल हुआ है। या जितनी भी आपकी कार रेसिंग गेम्स हैं या आप जो भी गेम खेलते हैं कोई भी, वो सारी इसी से पॉसिबल हुई हैं। Technology such as virtual reality have made games just like experience of real life. अब जो हमारी टेक्नोलॉजीज हैं वो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी हैं। जो वीआर टेक्नोलॉजी है, वर्चुअल रियलिटी की जो टेक्नोलॉजी है, उससे क्या होता है कि जो भी आप गेम खेलते हैं या जो भी आप एक्सपीरियंस जो करना चाहते हैं वो आपको ऐसे लगेगा जैसे कि आप रियल लाइफ पे हैं। सपोज कीजिए कि अगर आप जुरासिक पार्क की जो है वीडियो देख रहे हैं वर्चुअल रियलिटी के ऊपर, तो आपको लिटरली ऐसे लगेगा कि आप उसी पार्क के अंदर खड़े हैं और आप बाकी के डायनासोर्स के साथ ही रन कर रहे हैं। तो ये जो हमारी टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी आगे बढ़ती जा रही है, जो मल्टीमीडिया की हेल्प से आपको बहुत सारे न्यू एक्सपीरियंसेस जो हैं दे रही है। You can listen music and watch movies on your choice on the computer. अब जो आपकी चॉइस की जो भी मूवीज़ हैं या कोई भी प्रोग्राम्स हैं वो आप अपने कंप्यूटर के ऊपर ही देख सकते हैं। Now you can watch TV programs on your computer and record your favorite programs on the hard disk of your computer. अब जो भी आपके फेवरेट प्रोग्राम्स हैं आप उन्हें सिर्फ कंप्यूटर के ऊपर देख ही नहीं सकते, बट आप उन्हें आपके कंप्यूटर के अंदर स्टोर भी कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं, ताकि आप उन्हें दोबारा बाद में भी देख सकें। तो मल्टीमीडिया जो है वो एंटरटेनमेंट की इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा वाइटल रोल प्ले करती है। ठीक है, चलिए next is communication. Multimedia provides better communication between remote workers and the office through video conferencing. अब कम्युनिकेशन की बात करें तो जो हमारा मल्टीमीडिया है हमें बहुत ही ज़्यादा एडवांटेज देता है। हम लोग उससे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का क्या मतलब है कि कोई मल्टीपल जो लोग हैं वो आपस के अंदर बात कर सकते हैं और साथ ही साथ एक दूसरे को देख भी सकते हैं। जैसे हम लोग वीडियो कॉल करते हैं, वो एक तरह की वीडियो कॉल ही होती है जिसके अंदर काफ़ी सारे लोग जो हैं मौजूद हो सकते हैं, दो या उससे ज़्यादा, तो उसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हम लोग बोलते हैं। तो उससे क्या होता है कि अगर कोई पर्सन है वो ऑफिस में बैठा है और जो उसका दूसरा पर्सन जिससे वो बात करने की कोशिश कर रहा है या जो टीम है वो उस कंट्री के बाहर बैठी है या किसी भी ऐसी लोकेशन पे बैठी है जहाँ पे आप फिजिकली जाके उस टाइम पे मिलना पॉसिबल नहीं है, तो आप उससे क्या कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंस पे कर सकते हैं और अपना काम कर सकते हैं। ये एक बहुत ही इफेक्टिव कम्युनिकेशन के अंदर जो एप्लीकेशन है मल्टीमीडिया की है। Video conferences is expected to provide better communication between persons separated by space and time who need to work together on common projects. तो अभी अगर हम आ, आज की ही एग्जाम्पल लें तो कोरोना की वजह से सारे जो ऑफिसेज हैं वहाँ पे लोग नहीं जा रहे हैं और सारे लोग जो हैं अपने अपने घरों से जो है वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, अपने घर से काम कर रहे हैं। तो अब जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं जिनके ऊपर कुछ टीम मेंबर्स जो साथ में काम किया करते थे ऑफिस में बैठ के, अब वो सब बहुत अलग-अलग सिटीज़ में या स्टेट्स में बैठ के काम कर रहे हैं। तो उनके लिए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग एक बहुत ही अच्छा ज़रिया है आपस में कोलैबोरेट करके एक सिंपल एक ही प्रोजेक्ट के ऊपर काम करने का। इससे वो एक साथ जो है एक प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर पा रहे हैं।
Multimedia is very powerful tool for enhancing the quality of business communications. Multimedia एक बहुत ही पावरफुल टूल है क्वालिटी ऑफ बिजनेस कम्युनिकेशंस को इन्हांस करने के लिए। जितनी भी बिजनेस कम्युनिकेशंस होती हैं, अलग-अलग बिजनेसेस को आपस में कोई डीलिंग करनी है, कुछ भी करना है, तो मल्टीमीडिया एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा उनके लिए मीडियम है। अभी आज की ही बात ले लीजिए तो अभी कोई भी ऑफिसेज ओपन नहीं है और ऑफिसेज में ट्रांजैक्शंस नहीं हो रही हैं, कोई भी सेल्स लोग जो हैं पिचेस नहीं करने जा पा रहे हैं ऑफिसेज में फिजिकली, तो ऐसा तो नहीं है कि बिजनेस रुक गए हैं, ऐसा तो नहीं है कि कंपनीज बिल्कुल बंद पड़ी हैं और किसी प्रकार की कोई डील्स नहीं हो रही हैं। सब कुछ हो रहा है, तो वो किस तरीके से हो रहा है, वो मल्टीमीडिया की हेल्प से ही हो रहा है, ठीक है। जितने भी सेल्स पीपल हैं वो सारे अपने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू जो है किसी और तरीके के मल्टीमीडिया की मदद से जो है पिचेस कर रहे हैं, और जो डीलिंग्स हैं, जो हायर मैनेजमेंट है वो भी इसी तरीके से डील्स जो हैं वो क्लोज कर रहे हैं। The team members may be working anywhere and can work for various companies. अब जो टीम मेंबर्स की हमने बात की वो फिजिकली किसी भी लोकेशन पे हो सकते हैं वर्ल्ड के, अगर उनके पास एक इंटरनेट कनेक्शन है तो वो बहुत ही आसानी से दूसरी कंपनीज के साथ मल्टीमीडिया की हेल्प से जो है अपने बाकी टीम मेंबर्स के साथ जो है कम्युनिकेट कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम एक फ्रीलांसर की बात करें तो जो फ्रीलांसर है वो वो लोग होते हैं जो किसी भी एक कंपनी का पार्ट नहीं होते हैं, बट वो पैसे लेते हैं और एक सर्विस जो है आपको देते हैं। तो बहुत सारी जो कंपनीज हैं वो फ्रीलांसर से जो है काम करवाती हैं। तो इस टाइम पे जो फ्रीलांसर है वो किसी एक कंपनी के लिए नहीं बल्कि बहुत सारी जो कंपनीज हैं उनके लिए काम कर सकता है मल्टीमीडिया की मदद से। The workplace for business has become global. A multimedia can make a businessman come alive. अब जो वर्क प्लेस है हमारी वो एक चार दीवारी के अंदर सीमित ना रह के पूरे ग्लोबल हो चुकी है, क्योंकि हम कहीं से भी कनेक्टेड रह सकते हैं। जो मल्टीमीडिया है उसने क्या किया है, जो बिजनेस है वो चार दीवारी के अंदर बंद करने की बजाय उसे एक चलता फिरता आदमी की तरह प्रेजेंट कर दिया है। चलिए आप देखेंगे पब्लिक प्लेसेस। अब पब्लिक प्लेसेस के अंदर हमारे जो मल्टीमीडिया है उसकी क्या एप्लीकेशंस हैं। Bus stands and railway stations are public places where people spend a lot of time in waiting for their desired conveyance. अब जो बस स्टैंड्स और रेलवे स्टेशंस हैं उसके अंदर हम लोग देखते हैं कि जो पब्लिक है वो आम तौर पर ही बहुत ज़्यादा जो है टाइम जो है व्यतीत करती हैं वेट करने में, उनकी जो भी डिज़ायर या जहाँ पे भी उन्हें जाना है उसकी उसी लोकेशन की बस या ट्रेन के लिए। Such waiting become boring for some people. Multimedia presentations can be used in such situations. अब जो वो लोग हैं जो वहाँ पे बैठ के सिर्फ बोर हो रहे हैं उनके लिए मल्टीमीडिया कैसे काम कर सकता है। बस स्टैंड या रेलवे स्टेशंस के अंदर एलसीडीज इंस्टॉल किए जा सकते हैं जिनके ऊपर न्यूज़ दिखा सकते हैं हम लोग, या किसी तरीके की जो है हम लोग टूरिस्ट स्पॉट जो भी उस लोकेशन के हैं उनके शॉर्ट हम लोग वीडियोस दिखा सकते हैं। इससे क्या होगा कि जो लोग वहाँ पे वेट कर रहे हैं, जो, जो बोर हो रहे हैं, उनका एंटरटेनमेंट हो जाएगा और साथ ही साथ उनके जो हम अगर न्यूज़ दिखा रहे हैं तो उन्हें कुछ जानकारी भी मिल जाएगी। For example, on a bus stand, multimedia monitors continuously showing news or tourist spot films for a short time. ठीक है। In hotels, shopping malls, museum and grocery stores, multimedia will become available at standalone terminals to provide information and help. अब जो बाकी के हमारे होटल्स हैं, शॉपिंग मॉल्स, म्यूजियम या किसी भी तरीके के ग्रॉसरी स्टोर्स हैं, वहाँ पे मल्टीमीडिया की सबसे अच्छी एप्लीकेशन क्या है कि अगर किसी भी यूज़र को, किसी भी शॉपर को या किसी भी वहाँ पे जो विजिटर है उसे किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो उस पर्सन को मिल सकती है मल्टीमीडिया के थ्रू। जैसे कि अगर हम लोग एयरपोर्ट्स की बात करें तो एयरपोर्ट्स के अंदर हर जगह मॉनिटर्स लगे होते हैं जिसके ऊपर फ्लाइट्स का स्टेटस आ रहा होता है कि कौन सी फ्लाइट जो है कौन से गेट नंबर पे आने वाली है, कब उसकी बोर्डिंग स्टार्ट होने वाली है, कब वो जो है वहाँ से टेक ऑफ होने वाली है। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है ये मल्टीमीडिया के थ्रू यूजर को दी जा रही है, जो कि उसके लिए बहुत ही ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंट और अच्छी इन्फॉर्मेशन है जिससे उसकी बहुत ज़्यादा हेल्प हो रही है। चलिए आगे देखिए। सो फ्रेंड्स, अब हमने मल्टीमीडिया के बारे में उसके एलिमेंट्स की बात की, उसके एप्लीकेशंस की बात की। अब उसके मैं आपको कुछ सॉफ्टवेयर्स बताने वाली हूँ जिससे जो हमारा मल्टीमीडिया है उसे प्रोसेस किया जाता है। तो सबसे पहले विंडोज़ एनवायरनमेंट है, कॉरल ड्रॉ है, M S PowerPoint, Photo Magic, Director, Animation Pro, three D Studio, Sound Blaster, Photo Finish, Photoshop, ये तो काफ़ी कॉमन है, आपने पक्का सुना होगा, मास्टर ब्लास्टर। ये कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके साथ हम जो मल्टीमीडिया है उसे प्रोसेस कर सकते हैं। पर ये सिर्फ कुछ ही मैंने आपको एग्जाम्पल्स दी हैं, हमारी दुनिया के अंदर हज़ारों ऐसे और सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके साथ आप ये जो हमारी मल्टीमीडिया है उसे प्रोसेस कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखिए। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं multimedia devices के बारे में, जैसे कि C D ROM, D V D, headphones, speakers, sound card, video card, microphones, scanner, image scanner, webcam, digital audio player. ये जो सारे हैं ये हमारी multimedia devices हैं। इन सब के बारे में हमने चैप्टर नंबर थ्री के अंदर काफ़ी अच्छे से डिटेल में एक एक को स्टडी किया था। मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वो ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। हर चीज़ के ऊपर हमने पूरी फुल डिस्कशन की है। ठीक है, तो ये कुछ हमारी multimedia devices हैं, ये हमारी मदद करती हैं मल्टीमीडिया को प्रोसेस करने में। अब जैसे कि headphones हैं तो आप किसी भी तरीके की ऑडियो सुन सकते हैं, स्पीकर्स के साथ भी सेम काम होता है। आपके किसी भी कंप्यूटर डिवाइस के अंदर sound card होने की ज़रूरत है ताकि आप उस इंफॉर्मेशन को प्रोसेस कर सकें। वैसे ही video cards, microphone, scanner, webcam और बाकी के जो multimedia devices हैं वो काम करते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं और आप इन सबको थर्ड चैप्टर के जो है वीडियो में से अच्छे से दोबारा रिवाइज कर सकते हैं। चलिए।
सो फ्रेंड्स, हमने ऊपर जो है जब हमने एलिमेंट्स पढ़े थे तो उसके अंदर हमने इमेजेस और ग्राफिक्स के बारे में पढ़ा था, बट उसके बारे में कुछ चीज़ें मैं आपके साथ और डिस्कस करना चाहूँगी इस टॉपिक के अंदर, जो कि है computer graphics. With the advancement in technology, the use of graphics software is increasing day by day. जैसे जैसे टेक्नोलॉजी जो है हमारी एडवांसमेंट में आ रही है, आगे बढ़ रही है, एक स्टेप और अच्छी होती जा रही है, वैसे ही हमारे जो ग्राफिक्स सॉफ्टवेयर है उनका जो यूज़ है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। Graphics software is extensively used with multimedia. Multimedia के साथ जो ग्राफिक्स के सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंसिवली, बहुत ही ज़्यादा मात्रा में जो है यूज़ होते हैं। Graphics present a present a better view than textual information. कोई भी चीज़ जो आपको टेक्स्ट के फॉर्मेट में लिख के दी जाती है उससे बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और बहुत ज़्यादा अच्छा इम्पैक्ट जो है वो ग्राफिक्स डालते हैं। ठीक है, graphics can be in the form of designs, objects, charts, images etcetera. अब जो ग्राफिक्स है वो किसी भी फॉर्म में हो सकते हैं, वो किसी तरीके का डिज़ाइन हो सकता है, कोई ऑब्जेक्ट हो सकता है, कोई चार्ट हो सकता है। जैसे हमने मैथ्स में बहुत सारे चार्ट्स पढ़े हैं, बार चार्ट है, पाई चार्ट है, हिस्टोग्राम्स हैं। मे बी कोई इन्फॉर्मेशन है जो आपको कन्वे करनी है, उसको नंबर्स में लिखने की बजाय आप उसका एक चार्ट बना के जो है बार ग्राफ चार्ट बना के या किसी और तरीके का चार्ट बना के आप शो कर सकते हैं, जो कि ज़्यादा जो सामने वाला यूज़र है उसको समझ आएगा और ज़्यादा अच्छे से उसको कंज्यूम करेगा। ठीक है, या किसी भी तरीके की इमेजेस हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो ग्राफिक्स के अंदर आती हैं। Paint application available under Windows is used for quality bitmap images. जो हमारा पेंट का एप्लीकेशन होता है हमारे कंप्यूटर के अंदर, जो सॉफ्टवेयर है वो भी क्या है, बिटमैप इमेजेस को यूज़ करता है, मतलब कि जो अच्छी क्वालिटी की इमेजेस हैं उनको यूज़ करता है। There is no predefined format of image. Different software store the images with different formats and color schemes. अब कोई भी जो ग्राफिक है उसका पहले से कोई फिक्स जो है फॉर्मेट नहीं होता है कि ये हमेशा पीएनजी होगा या जेपीजी होगा या ऐसा होगा या वैसा होगा। तो उसमें क्या होता है कि हर सॉफ्टवेयर जो है वो डिफरेंट तरीके की जो इमेज है उसका फॉर्मेट सेव करता है और उसकी डिफरेंट कलर स्कीम रहती है। कुछ सॉफ्टवेयर की जो कलर स्कीम है वो काफ़ी ज़्यादा ब्राइट रहती है और कईयों की काफ़ी कम रहती है, तो उसके अकॉर्डिंगली आप जो है उन सॉफ्टवेयर के अकॉर्डिंगली आप एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं और अपनी मन पसंदीदा कलर स्कीम्स लेके आ सकते हैं या किसी भी डिफरेंट फॉर्मेट में आप चीज़ें सेव भी कर सकते हैं। Seventh point, graphics objects can also be placed in M S Word. अब जो एम एस वर्ड है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, उसके अंदर भी आपके जो ग्राफिक्स हैं जैसे चार्ट्स हैं, इमेजेस हैं, वो आप लोग प्लेस कर सकते हैं। You have the facility to import the picture from clip art gallery. You can also produce better quality word art objects in MS Word. अब जो MS Word है उसके अंदर एक ऑप्शन रहता है क्लिप आर्ट गैलरी, जिससे क्या होता है कि वो आपको मदद करता है कुछ pre defined images and net से कनेक्ट करके कुछ नई और इमेजेस नेट से लेके आने के लिए। ठीक है, तो वो फैसिलिटी भी आपको एम एस वर्ड के अंदर मिलती है।
आगे देखेंगे, इसी के अंदर नेक्स्ट पॉइंट है, images can be prepared in Paint using various formats, BMP, JPG, GIF etcetera with a variety of colours. अब जो पेंट का हमारा प्रोग्राम है, सॉफ्टवेयर है, उसके अंदर आप बहुत सारी इमेजेस खुद बना सकते हैं और उन्हें बहुत सारे डिफरेंट फॉर्मेट जैसे कि JPG, GIF, PNG इनमें सेव कर सकते हैं और बहुत सारे कलर्स भी यूज कर सकते हैं। पेंट ऑल्सो सपोर्ट्स पेस्टिंग। अब जो हमारा पेंट है उसके अंदर भी पेस्टिंग होती है। पेस्टिंग से क्या मतलब है? कुछ चिपकाना। अगर आपने कोई इमेज इंटरनेट से डाउनलोड की, आपने वो इमेज जो है अपने पेंट प्रोग्राम के अंदर पेस्ट कर दी, ठीक है, जैसे कि हम शॉर्टकट पेस्ट के लिए यूज करते हैं कंट्रोल वी, या फिर आप राइट माउस क्लिक करने के बाद वहां पे पेस्ट का ऑप्शन आता है अगर आपके क्लिपबोर्ड के अंदर ऑलरेडी कुछ है। क्लिपबोर्ड क्या है? A clipboard is a place where you can temporarily place your image for pasting in Windows and other Windows based programs. तो जब आप कोई चीज़ जो है वो कॉपी करते हैं, ठीक है, कोई भी, चाहे वो टेक्स्ट हो चाहे वो इमेज हो या कुछ भी आप कॉपी करते हैं, तो वो क्लिपबोर्ड के अंदर जाके प्लेस हो जाता है। क्लिपबोर्ड एक टेम्परेरी प्लेस होती है कि जब आपने कुछ कॉपी किया और जब तक आप उसे पेस्ट नहीं कर रहे हैं उसके बीच में, उस दौरान वो चीज़ जो है क्लिपबोर्ड के अंदर रहती है, ठीक है। और जैसे ही आप जब पेंट में जाके पेस्ट कर देंगे तो वो जो चीज़ है वो क्लिपबोर्ड से आने के बाद आपके उसके अंदर पेंट प्रोग्राम के अंदर चली जाएगी। ये जो हमारा विंडोज है उसके अंदर होता है, या जितने भी विंडोज बेस्ड प्रोग्राम्स हैं उनके अंदर ये सपोर्ट होती है। It can store one piece of information at a time. अब जो क्लिपबोर्ड है उसके अंदर एक ही चीज कॉपी रहती है, ठीक है। अब आपने एक इमेज कॉपी की, ठीक है, और आपने वो क्लिपबोर्ड में चली गई, पर आपने उसको कहीं पेस्ट नहीं किया और उसके बाद आपने कुछ और कॉपी कर लिया, कोई और टेक्स्ट कॉपी कर लिया, तो अब जो वो इमेज थी अब वो क्लिपबोर्ड में नहीं है। अब वो जो आपने सबसे लेटेस्ट जो टेक्स्ट कॉपी किया है वो आपके क्लिपबोर्ड में चला जाएगा। एक टाइम पे उसके अंदर एक ही चीज रहती है जो आपने एक साथ कॉपी की है, फिर वो चाहे कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, ठीक है। This information is lost as soon as you place another image on the clipboard. By, process, by pressing print screen key on the keyboard, the size of current screen is placed on the clipboard. अब देखिए मैंने आपको एग्जांपल दी कि आप कहीं से भी कुछ कॉपी कर सकते हैं कंट्रोल सी दबा के या फिर आपकी राइट क्लिक करके कॉपी कमांड से। अब इसका और क्या है, अगर आप स्क्रीन के ऊपर कुछ देख रहे हैं, जैसे कि अभी आप ये स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं आपकी वीडियो, तो अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो आप क्या करते हैं, फ़ोन के अंदर स्क्रीनशॉट का जो ऑप्शन है वो प्रेस करते हैं, या वॉल्यूम की दोनों और पावर ऑफ की को दोनों को प्रेस करते हैं, किसी तरीके से आप उसका स्क्रीनशॉट लेते हैं। वैसे ही अगर आपको विंडोज़ कंप्यूटर के अंदर स्क्रीनशॉट लेना है तो आपका जो कीबोर्ड है उसके ऊपर प्रिंट स्क्रीन का एक ऑप्शन रहता है जो कि आप विंडोज़ की के साथ उसको प्रेस करते हैं, तो आपकी जो इस टाइम पे आपको स्क्रीन दिख रही होती है उसका एक स्क्रीनशॉट आ जाता है, और वो स्क्रीनशॉट कहाँ चला जाता है, वो अपने आप ही क्लिपबोर्ड के अंदर भी चला जाता है, ठीक है। चलिए third point, You can prepare charts in MS Excel to present the data in the form of beautiful charts of various types. अब जो MS Excel, Microsoft Excel हमारे पास है जिसके अंदर हम बहुत सारा डेटा जो है दिखाने के लिए यूज करते हैं, उसके अंदर भी आपको चार्ट्स बनाने के ऑप्शन मिलती है। अब वो जो डेटा आपका ऑलरेडी उस एक्सेल शीट के अंदर है, उसी एक्सेल शीट के डेटा के साथ आप चार्ट्स भी दिखा सकते हैं। You can produce high quality graphics using Corel Draw and Photo Deluxe. अब आप बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी जो ग्राफिक्स हैं वो बना सकते हैं। मैंने आपको पहले और भी बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स बताए। जो कॉमनली यूज सॉफ्टवेयर्स हैं उसके अंदर कॉरल ड्रॉ आ जाता है, फोटो डीलक्स आ जाता है, फोटोशॉप हो गया, अडोबी के सॉफ्टवेयर्स आ गए। तो बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जिनसे आप बहुत ही अच्छी हाई क्वालिटी ग्राफिक्स जो हैं डिज़ाइन कर सकते हैं, बना सकते हैं। चलिए आगे देखेंगे। सो फ्रेंड्स, नेक्स्ट टॉपिक हमारे पास है स्कैनर। स्कैनर का जो टॉपिक है वो हमने थर्ड चैप्टर में भी कवर किया था, बट हम एक बार और उसको यहाँ पे ब्रश अप कर लेंगे। चलिए, without scanners efficient use of multimedia is not possible. अब हम क्या कह रहे हैं कि हमारे मल्टीमीडिया के अंदर स्कैनर एक काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। In multimedia various images and graphics are to be used. अब मल्टीमीडिया के अंदर बहुत सारे इमेजेस और ग्राफिक्स का जो है यूज होता है। It is very difficult to create these images on computers because a perfect hand is required to create them. अगर अब आप हर इमेज को, हर ग्राफिक को कंप्यूटर के ऊपर बनाने जाएं तो वो काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है, ठीक है, और काफ़ी परफेक्शनिस्ट लोग आपको उस काम के लिए चाहिए। लेकिन अगर these images can be available from readymade pictures, photographs, newspapers, books, etcetera. These photographs can be easily converted into digitized form by using scanners. अब सपोज कीजिए कि आपकी कोई फोटोग्राफ है जो आपने आपके किसी भी ट्रिप के ऊपर क्लिक की थी। अब आप चाहते हैं कि उस, क्योंकि वो एक फ़ोटो जो है वो फिजिकल फॉर्म में है, डिजिटल नहीं है, लेकिन आप चाहते हैं कि वो डिजिटाइज हो जाए। अगर आप उसको सेम पिक्चर को किसी को डिजिटल पे ड्रॉ करने के लिए बोलेंगे तो वो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग और बहुत ही परफेक्शनिस्ट लोग ही कर सकते हैं। तो उससे सबसे बेटर उस टाइम पे क्या होगा कि आप उस फोटोग्राफ को स्कैन कर लें और उसको फिजिकल फॉर्म से डिजिटल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लें। अब वो स्कैन किससे होगा? स्कैनर की मदद से। Scanner is a device which is connected with the computer. जो स्कैनर है आप उसको अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करते हैं, चाहे फिर वो आप वायरलेसली करें या फिर आप वायर्ड वे से करें, कंप्यूटर के साथ करें। आजकल ब्लूटूथ के साथ और वाईफाई के साथ आपके फ़ोन के साथ भी स्कैनर्स कनेक्ट हो जाते हैं। किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस के साथ जो है आप अपना स्कैनर को कनेक्ट करते हैं। It sends a high beam of light across the photograph and records it. अगर आपने कभी फोटोकॉपी मशीन देखी हो तो जब आप उसको फोटोकॉपी मशीन को ऑन करते हैं तो एक बहुत ही ज़्यादा ब्राइट कलर की लाइट जो है वो एक कॉर्नर से दूसरे कॉर्नर तक पेपर को स्कैन करते हुए जाती है, ठीक है। तो ये वही है क्योंकि हमारे फोटोकॉपियर मशीन के अंदर वो भी एक स्कैनर ही उसके ऊपर लगा हुआ होता है।
These pictures are displayed on the computer during the process of scanning, copying and can be edited. अब जो ये हमारी जो इमेज है जो आपने स्कैन की है, ये साथ साथ जितनी जितनी स्कैन होती जाती है आपको आपके कंप्यूटर के ऊपर या फ़ोन या जिस भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से आप कनेक्टेड हैं उसके ऊपर दिखती भी है, ठीक है, और आप इसको फर्दर एडिट भी कर सकते हैं। अब आगे बात करेंगे the editing of image contains. अब मैंने आपको बोला कि आप उस इमेज को एडिट कर सकते हैं, अब उसमें आप क्या-क्या चीज़ें एडिट कर सकते हैं। Changing size of the image, अब जो इमेज है उसको आप छोटी बड़ी कर सकते हैं। Changing the dots per inch DPI of the image, जो आपके डॉट की क्वालिटी है, इमेज डीपीआईज हैं कि कितने इंच के अंदर कितनी डॉट्स हैं, ठीक है, उसे आप चेंज कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा डॉट्स होंगी पर इंच उतनी ज़्यादा जो आपकी क्वालिटी ऑफ इमेज है वो अच्छी होगी, उतनी ज़्यादा आपकी इमेज शार्प होगी। चेंजिंग कलर कॉम्बिनेशंस, आप उसके साथ ब्राइटनेस, कंट्रास्ट और उसके कुछ भी कलर कॉम्बिनेशंस जो हैं उसको चेंज कर सकते हैं। Making picture image black and white, आप उसको ब्लैक एंड वाइट कर सकते हैं, 16 कलर कर सकते हैं, 256 कलर्स कर सकते हैं। किसी भी तरीके की जो ये इमेज की जो एडिटिंग्स हैं ये आप कर सकते हैं। और अगर आपको एक अच्छा फोटोशॉप या किसी इस तरीके का हाई क्वालिटी सॉफ्टवेयर आता है तो आप इमेज के साथ और बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। रोटेटिंग द इमेज, आप जो इमेज है उसे रोटेट कर सकते हैं किसी भी एंगल के ऊपर। इससे ज़्यादा और भी बहुत सारी एडिटिंग जो है आप इमेज के ऊपर कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपको कितना स्किल है, आपको कितना कोई सॉफ्टवेयर एडिटिंग के लिए आता है। चलिए आगे देखेंगे। The scanned photographs can be saved in various formats like. अब जो आपने स्कैन किया है इमेज को या आपके किसी भी फोटोग्राफ को, अब वो आप किसी भी फॉर्मेट के अंदर स्टोर कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने चार जो है फॉर्मेट्स लिखे हैं, TIFF, BMP, GIF and JPG. अब इनके साथ ही साथ मैंने आपको फुल फॉर्म्स लिखी हैं जो आपको नोट करनी है, ठीक है, और मैंने आपको ये बताया है थोड़ा सा उनके बारे में इंफॉर्मेशन। अब जो टिफ हमारा फॉर्मेट है इसको हम बुलाते हैं टैग्ड इमेज फाइल फॉर्मेट। ये हमारे मैक जो कि एप्पल के सिस्टम्स हैं और जो हमारे विंडोज सिस्टम हैं वो उन सब के साथ चलते हैं, दोनों के साथ ही कंपैटिबल हैं। BMP bitmap image extensively use format on Windows, जैसे कि मैंने आपको पेंट में भी बताया था, तो ये जो फॉर्मेट है ये काफ़ी ज़्यादा यूज होता है विंडोज़ के अंदर। GIF graphics interchange format, highly use format on the internet. जब आप कोई पिक्चर को कुछ मिली सेकेंड्स के लिए या कुछ सेकेंड्स के लिए हिलता हुआ देखते हैं, जिसे हम गिफ बुलाते हैं, जो वो वाले फॉर्मेट्स हैं वो नेट के ऊपर काफ़ी पॉपुलर हैं, आप उसके अंदर भी सेव कर सकते हैं। JPEG joint photographic experts group, इसे हम क्या कहेंगे, ये क्या है, ये कंप्रेस्ड फाइल्स होती हैं, जो बड़ी-बड़ी फाइल्स होती हैं उन्हें जब हम थोड़ा सा कंप्रेस कर देते हैं ये वो फाइल्स हैं, ठीक है। तो आप सारे जो फुल फॉर्म्स हैं वो अपने नोट कर सकते हैं।
चलिए आगे देखते हैं। Scanners are available in various sizes depending on the requirements. Scanners काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट साइजेस के होते हैं। जो हमारे घर में स्कैनर्स होते हैं वो यूजली ए फोर से ए थ्री साइज के होते हैं। वहीं पे जो हम फोटोकॉपी मशीन में जो स्कैनर्स होते हैं वो और ज़्यादा बड़े होते हैं। तो आपके रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है कि आपको कितनी रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से आप जो है साइज जो है वो खरीदते हैं स्कैनर का। Epson, HP and Microtek are highly extensively used brands of the scanners. अब ये तीन कंपनीज हैं जिनके स्कैनर्स बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं। अब तो मार्केट में और बहुत सारी कंपनीज आ गई हैं, जैसे कि ब्रदर्स की कंपनी है और, और बहुत सारी कंपनीज हैं जिनके स्कैनर्स जो हैं वो भी अच्छे हैं। चलिए आगे देखेंगे। So friends, thank you for watching this video and I hope कि आपको जो वीडियो है वो अच्छी लगी होगी और आपके काफ़ी यूज़ भी आएगी। प्लीज़ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करिए और सबसे इम्पॉर्टेंट सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि आपको नेक्स्ट जो हमारी वीडियो आने वाली है उसके बारे में नोटिफिकेशन आ जाए। और इस वीडियो के जितने भी नोट्स हैं वो मैं सारे जो हमारी वेबसाइट है sonanshugarg डॉट कॉम उसके ऊपर मैंने अपलोड कर दिए हैं, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और जो भी वीडियोस मैंने आपको इस चैप्टर के अंदर बताई हैं कि आप रेफर कर सकते हैं उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। And friends please share it. Thank you.